नमस्कार दोस्तों, मेरा बापूधाम मेरे कर्तव्य में आप सभी का फिर से मैं स्वागत करती हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये वो कर्तव्य है जो हम सभी इस समय बापूधाम के निवासी और जो भी बापूधाम से रिलेटेड हैं, जो संबंधित हैं, वो सब इस समय अपने कर्तव्य को निभा रहे हैं। दोस्तों, इस कोविड 19 की लॉकडाउन की सिचुएशन में हम सब अपने आत्मबल को बढ़ाकर, एक दूसरे को सहयोग देकर, बातों को अपने मन में बैठाकर हम आगे बढ़ रहे हैं। इस कोविड से, इस कोरोना वायरस से लड़ रहे हैं। और दोस्तों, कमाल की बात तो ये है कि हम सब बड़ी हिम्मत के साथ एक दूसरे के सहयोगी भी बन रहे हैं। हम सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कर रहे हैं। हम अपने आप को घरों में रखकर अपनी और दूसरों की मदद भी कर रहे हैं। हम इस विचार को कि हम स्वयं सुरक्षित रहेंगे तो दूसरे भी सुरक्षित रहेंगे, इस बात को अपना रहे हैं। और तो और ये दोस्तों कि जो भी हमारे इस बापूधाम कॉलोनी में जो भी केसेस आए हैं, जो भी लोग इस कोविड से या इस कोरोना वायरस से अभी ग्रस्त हुए हैं, उनके प्रति भी हमारी अच्छी भावना होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हम सब एक हैं और एकता में बल है। तो अगर कोई व्यक्ति हमारी इस बापूधाम कॉलोनी में जो इसी मरीज़ के बन चुका है या इस बीमारी में फंस चुका है, हमें उसके प्रति व्यवहार अपना बहुत अच्छा रखना है। जी हाँ दोस्तों, कोई नफरत का व्यवहार ना हो, एक हमदर्दी का, एक प्यार का, एक वो अपनेपन का व्यवहार होना चाहिए। दोस्तों, घर के सदस्यों में भी तो कभी बुखार, खांसी जैसे हो जाती है तो क्या हम उन्हें छोड़ देते हैं? नहीं, हम उनके सहयोगी बनते हैं, हम अपने घर वाले उनकी मदद करते हैं। मगर हमें जो इस समय कोविड के टाइम पे मदद करनी है वो ये है दोस्तों, अपने घरों में रहकर ही उनके लिए अच्छी भावना रखनी है। जी हाँ दोस्तों, सबके प्रति अच्छी भावना, उस बात को बस गांठ बाँध ले कि किसी के प्रति हमने गलत व्यवहार नहीं करना है, ना ही हमने उस बात का प्रचार करना है। दोस्तों, वरना हम क्या करते हैं, हमें पता चलता है कि फलाना व्यक्ति जो है वो हॉस्पिटल लेके गया गया, उसको वापस लाया जा रहा है, उसके साथ ये हुआ, अब पुलिस आ रही है, उसके घर के आसपास को सील कर दिया गया है, और हम इस चर्चा को पता नहीं कितने घंटों घंटों तक फोन पे एक दूसरे तक पहुंचाते रहते हैं, पहुंचाते रहते हैं, वायरल करते रहते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है दोस्तों। दोस्तों, अपने घर परिवार में भी तो कुछ 19-20 बात होती है, तो क्या हम उसे पूरी सोसाइटी में फैलाते हैं? नहीं, हम अपने घर की बात को अपने घर में ही रखते हैं। और मेरा बापूधाम मेरे कर्तव्य में इस बात को हम सबको अपने दिलों में इस तरह से शामिल करना है कि हमें पता होते हुए भी कि इस घर में इस तरह से ये बीमारी या कोई लक्षण पाए गए हैं या ये व्यक्ति बीमार है, वो हॉस्पिटल लिया जा रहा है, उसके बातों को हमें प्रचार नहीं करना है, प्रसार नहीं करना है, बल्कि उनके लिए शुभ भावना, शुभकामना हमें करते रहना है। दोस्तों, हम सब हिंदुस्तानी हैं और ये बात आपको बच्चों से ज़्यादा कौन बता सकता है। तो आज की इस चर्चा में मैं जो आपके सामने बात लाई हूँ, वो उन प्रतियोगिता की सबसे पहले रिजल्ट की लाई हूँ, जो आप सब के बच्चे हमें रोज रोज अपने अपने नंबरों पर भेज रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हमने बच्चों के साथ नंबर शेयर किए थे और बच्चे बहुत अच्छी तरह से बापूधाम कॉलोनी के उस प्रतियोगिता में रोज हमारे साथ सहयोगी बनते हैं और हमें बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस, ऑडियोज भेजते हैं। तो सबसे पहले हम जो गाने का कंपटीशन था उसके बारे में बताएँगे। तो हमने पहले दिन के कंपटीशन के रिजल्ट तो डिक्लेयर कर दिए थे, आज दूसरे दिन भी हमें बहुत सारी ऑडियोज मिल रही हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी ऑडियो जो बच्चे गाने अपने घर में रिकॉर्ड कर करके हमें भेज रहे हैं। तो आज के दिन के जो इस गाने की प्रतियोगिता के विनर्स हैं, मैं उनका नाम और उनके बारे में आपको बताऊँगी और फिर आखिरी में उनको सुनवाऊँगी भी। तो सबसे पहले हम बताते हैं सिमरन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सिमरन बापूधाम कॉलोनी की ही निवासी है, छात्रा है, बारहवीं कक्षा में पढ़ती है और इस प्यारी सी बच्ची ने अपनी बात एक गाने के माध्यम से हमें बताई है और छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी। कितने बढ़िया तरह से इसने इस बात को दोहराया है। इस गीत को हम सुनेंगे जो हमारे को पसंद आया है, जो जजेस को पसंद आया है और हमने इन्हें सेलेक्ट किया है। दूसरा जो गीतों का कलेक्शन है वो हमारे लिए लेके आए हैं कुछ नन्हे कलाकार। उनका नाम है खुशी, शिव, आरती। और ये जो तीन चार बच्चे हैं, इन्होंने ग्रुप सिंगिंग करके ये गाना भेजा है, हम होंगे कामयाब। देखिए ना दोस्तों, कितनी कमाल की बात भेजी है। इस कोरोना के टाइम पे ये गीत हम में कितना जोश भर रहा है। और जब आप इस गीत को सुनेंगे उससे पहले जो आरती जो स्टूडेंट है वो कितनी प्यारे तरीके से आपको मैसेज देगी कोरोना का, वो जरूर सुनिएगा। तो कितनी जोश और जज्बा है सिमरन में, खुशी में, शिव में, आरती में, जो हमें इस समय कोविड के टाइम पे भी अपने गीतों से मनोरंजन कर रहे हैं। तो आप मेरी आवाज के बाद इन आवाजों को बहुत जल्द सुनेंगे जो लेके आई हैं सिमरन, छोड़ो कल की बातें और हम होंगे कामयाब, जो खुशी, शिव और आरती लेके आई हैं। अब हम आते हैं हमारे कल की प्रतियोगिता जो थी डांस कंपटीशन। जी हाँ दोस्तों, हमने आपको कल कहा था कि आपके बच्चे जो भी घर में हैं, जो खाली हैं, किसी भी उम्र के हों, चाहे लड़का है चाहे लड़की है, कोई भी है, वो बच्चा अपनी वीडियो बनाकर हमें डांस की भेज सकता है। तो अब आप बहुत बहुत रिजल्ट को सुनने के लिए उत्सुक होंगे और हमारे जजेस ने, हमारे पैनलिस्ट ने जिन बच्चों को सेलेक्ट किया है वो इस तरह से हैं। तो फर्स्ट लेवल पर जो फर्स्ट प्राइज लेके आ रहे हैं वो दो बच्चे हैं। जी हाँ दोस्तों, बापूधाम कॉलोनी के 158 सी के ये बच्चे हैं।
और ये है प्रिया और ज्योति। ये प्रिया और ज्योति ने इतना प्यारा हमें डांस परफॉर्मेंस भेजा है दोस्तों कि वो सारे जजेस के दिल को छू गया। तो फ़र्स्ट पोजीशन पे प्रिया और ज्योति ये दोनों आते हैं और सेकंड पोजीशन पे, जी हाँ दोस्तों, सेकंड पोजीशन पे संध्या, जिन्होंने बहुत अच्छा देशभक्ति का एक गीत लिया और उस पे उन्होंने डांस किया। फिर सेजल, फिर उसमें सीता, पूजा, पिंकी, ये सारे बच्चे हैं जो हमारे लिए जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे डांस भेजे और हमने उन्हें सेकंड लेवल पर लेके आए। जी हाँ दोस्तों तो फ़र्स्ट पोजीशन पे प्रिया और ज्योति हैं और सेकंड पे हैं सेजल, सीता, संध्या, पिंकी और पूजा। ये सभी हमारे आज के विनर्स हैं। अब आती है आज के प्रतियोगिता का जो हमें चयन करना है, जो उसका प्रोसेस है, वो हम आपको बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम कविता का एक कॉन्टेस्ट रख रहे हैं। खुद की लिखी हुई कविता। जी हाँ covid 19 पे आप एक प्यारी सी कविता लिखिए। सभी बच्चों से हमारा अनुरोध है कि एक प्यारी सी कविता लिखिए कोविड 19 पर। सब बच्चे लिखेंगे और उस कविता को लिखने के साथ साथ आप उसकी वीडियो बनाकर उसे खुद अपने बोल से आप हमारे तक भेजेंगे। जी हाँ दोस्तों, इस प्रतियोगिता में हमें सारे बच्चों की बहुत बहुत योग्यता और बहुत बहुत इसमें हमारा उनका सहयोग चाहिए। अभी हम देख रहे हैं कि बापू धाम की सिर्फ़ लड़कियाँ ही हैं जो आगे आ रही हैं। तो मेरा ये रिक्वेस्ट है लड़कों से, अपने बापू धाम के प्यारे प्यारे बच्चों से कि सभी इसमें सहयोग दें, सभी आगे बढ़ें, ताकि आप भी इस प्रतियोगिता में इनाम के हकदार हैं। घर बैठे इनाम जीते ना बच्चों। तो आज हम जो कंपटीशन आपके लिए लाए हैं, वो है कविता लिखने की कंपटीशन। आपने खुद की कविता लिखनी है और कम से कम आपकी दस लाइनें होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा तीस लाइनें तक हो सकती हैं। तो ज़्यादा लंबी भी ना हो, ज़्यादा छोटी भी कविता ना हो, ये कविता आप सब लिखिए और हमें इस नंबर पर जो मैं आपको नंबर दे रही हूँ, उस पर अपना एक वीडियो इस कविता को गाते हुए या गुनगुनाते हुए या पढ़ते हुए आप इसे भेजिए, फिर वो हम अपने पैनलिस्ट को भेजेंगे और वो सेलेक्ट करेंगे फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो कल तक आपको इनका नतीजा मिलेगा। तो दोस्तों, आप सभी के लिए ये खुली अपॉर्चुनिटी है कि आप इस कोविड 19 के सिचुएशन में घर में बैठे हुए बच्चों प्रतियोगिता में शामिल कीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको उस नंबर के बारे में बता रही हूँ जिस पे आपने अपने व्हाट्सएप वीडियो को भेजना है। तो आप सभी तैयार हो जाइए उस नंबर को नोट डाउन करने के लिए। नंबर है seven zero eight seven four seven five two six seven. मैं फिर से दोहराती हूँ, सात शून्य आठ सात चार सात पाँच दो छः सात, seven zero eight seven four seven five two six seven, सात ज़ीरो आठ सात चार सात पाँच दो छः सात। आप अपनी वीडियो इस नंबर पर भेजिए और फिर हम इसमें से बेस्ट बच्चों का चयन करेंगे और उनके घर तक हम उनके गिफ्ट्स पहुंचाएँगे। तो दोस्तों, हमारे साथ बने रहिए, रोज मेरा बापू धाम मेरे कर्तव्य को सुनते रहिए और हमारे साथ इन प्रतियोगिताओं में शामिल होइए। अब मैं आपको इस आवाज़ के बाद अपनी सुना रही हूँ सिमरन की आवाज़ और उन बच्चों की आवाज़ जो गाना गा रहे हैं, हम होंगे कामयाब। तो सुनते रहिए।